प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना की शुरुआत जनवरी के अंतिम सप्ताह में की गई थी, जिसके ऑनलाइन एप्लीकेशन अभी तक चल रहे हैं। इसके अंतर्गत आप अठहत्तर हज़ार रुपये तक की सब्सिडी केंद्र सरकार से पा सकते हो और पचास हज़ार रुपये के अतिरिक्त सब्सिडी एक स्टेट गवर्नमेंट से भी आप पा सकते हो। इसके अंतर्गत आपको 300 यूनिट बिजली प्रति माह फ्री देने का प्रावधान रखा गया है। जानिए इसके, आइए समझते हैं इसके अंदर सब्सिडी का स्ट्रक्चर क्या है। Subsidy for residential households, अगर आपको अपने घर की छत पर अगर आपको सोलर रूफटॉप लगवाना है तो इसके लिए आपको तीस हज़ार रुपये एक किलोवाट के ऊपर सब्सिडी मिलेगी दो किलोवाट तक। यानी कि अगर आप दो किलोवाट तक पावर की अगर आप सोलर प्लेट लगवाते हो तो आपको एक किलोवाट पर तीस हज़ार रुपये की सब्सिडी मिलेगी, यानी कि दो किलोवाट के ऊपर आपको टोटल साठ हज़ार रुपये की सब्सिडी यहाँ पर मिलेगी। और अगर आप दो किलोवाट से ऊपर की अगर आपको सोलर प्लेट चाहिए तो दो किलोवाट तक तो आपको साठ हज़ार सब्सिडी मिल जाएगी टोटल, और जो एक्स्ट्रा आप पावर लगवाओगे वो प्रति किलोवाट के हिसाब से अठारह हज़ार सब्सिडी आपको मिलेगी। यानी कि अगर आप तीन किलोवाट अगर आप की सोलर प्लेट लगवाते हो तो आपको अठहत्तर हज़ार यानी सेवेंटी एट थाउजेंड की टोटल सब्सिडी दी जाएगी। आइए समझते हैं, अगर आपकी मंथली इलेक्ट्रिसिटी जो कंजम्पशन है, अगर आपकी जो महीने की बिजली की जो यूनिट्स है अगर वो डेढ़ सौ यूनिट तक ही खर्च होती है तो आप दो किलोवाट की सोलर प्लेट लगवा लीजिए, इसके अंतर्गत आपको साठ हज़ार रुपये की सब्सिडी मिल जाएगी। और अगर आपकी बिजली की जो कंजम्पशन है वो डेढ़ सौ यूनिट से ज़्यादा है महीने की तो आप तीन किलोवाट की सोलर प्लेट लगवा लीजिए, इसके अंतर्गत आपको तीन सौ यूनिट तक बिजली प्रोवाइड की जाएगी। और अगर आपकी कंजम्पशन तीन सौ यूनिट से ज़्यादा है तो आप तीन किलोवाट से ऊपर की सोलर प्लेट लगवा सकते हो। अगर आप subsidy for group housing society, resident welfare association के लिए अगर आपको सब्सिडी चाहिए तो उसका स्ट्रक्चर यहाँ पर दिया गया है। इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए ये वेबसाइट दी गई है P M Surya Ghar dot G O V dot dot in. आप इस वेबसाइट पर आएंगे और इस वेबसाइट पर पहला लिंक है अप्लाई फॉर रूफटॉप सोलर, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना स्टेट चूज़ करना है, देन आपको अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है और आपके डिस्ट्रिक्ट को कौन सी इलेक्ट्रिसिटी जो कंपनी है वो आपको इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट करती है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। देन आपको यहाँ पर कंज्यूमर अकाउंट नंबर, ये आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल के ऊपर होता है, वहाँ से देखकर आपको यहाँ पर फिल कर देना और नेक्स्ट कर देना है। देन आपके आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, वो मोबाइल नंबर आप एंटर करेंगे। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद एक ओटीपी के द्वारा उसको वेरीफाई किया जाएगा। देन आपका इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। देन आपको यहाँ पर लॉगिन here यहाँ पर आना है। लॉगिन करने के बाद आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा स्टेप टू में। आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आप वेरीफाई करेंगे। देन आप लॉगिन हो जाओगे अपने अकाउंट में। और इसके अंदर इसके अंदर आपको अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल की फ़ोटो अपलोड करनी है, जो आप पहले ही क्लिक करके रख लेना। जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो आपसे कुछ पर्सनल डिटेल पूछी जाएंगी, यानी कि आपका नाम, एड्रेस और आपका जो सैंक्शन सेक्शन लोड है, आपके बिजली के जो बिल होता है उसके ऊपर सेक्शन लोड होता है, यानी कि आपके घर का सेक्शन लोड कितना है वो आप डालोगे। और ये प्रपोज्ड लोड यानी कि आप कितनी पावर की सोलर प्लेट लगवाना चाहते हो वो आप प्रपोज्ड लोड के अंदर आप वो डालोगे। अगर यदि आप तीन किलो वाट की लगवाना चाहते हो तो वहाँ पर तीन डालेंगे, दो की लगवाना चाहते हो तो दो डालेंगे। देन लास्ट स्टेप में ये आपसे आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल अपलोड करने को कहेगा, वहाँ पर आप अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल की फ़ोटो अपलोड करके सबमिट कर दीजिएगा। आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। देन आपको वेट करना है अप्रूवल का। जैसे ही इसका अप्रूवल होता है आपको सूचित कर दिया जाएगा फ़ोन या मैसेज द्वारा, जैसे भी हो सकता है। अगर आपको इसके अलावा कोई अगर डाउट बचा है तो आप कमेंट्स में हमें बता सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.